सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबादें कि हम लागते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी क्यों आपके लिए की भाए उडीए यउट्यूप पे देखे हूं लेकि उन विडिएो में आपको पूरी जनकारी नहीं नहीं आपके मम कोई सवाल अदूरा रह जाता है तो आप कॉमेंट करके भी पूर सकते हैं दूस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि पेपर कप का ज्यादा तर इस अमाल जाय सूप और जूस की दुकानों पर पाटी और फंसंग में आइस्क्रीम इंडस्ट्री रेस्टूरेंट रेलिवेस होटा कैसा है पेपर कप का साइट 40 एमिल से 6 समय तक होता है और आपको पहले ही डिसाइड करना होगा भी इस तरह और कि साइज की कप की डिमांड आपके अरिया में सबसे ज्यादा एक्जामपल के लिए जैसे आइस्क्रीम इंडस्ट्री में ज्यादा तर 40 एमिल से 3 समय तक कप जदातर यह जोगा है और अगर आपके अरिया में इसक्रीम फैक्ट्री ज्यादा है तो आपको उनके रिक्वार्मेंट के हिसाब से प्विकंपर क्यार करना हुझा है ठीक वैसे ही एरिस्टुरेंट होटल की रिक्वार्मेंट अलग होंगा है और जब आप मसीन का ओडर कर अपने पास रखना हो अपने इंडिया में पेपर के बहुत सावे मैनिफेक्चर हैं जिसमें ITC, खना, सेंचुरी बड़े मैनिफेक्चर हो और इनके डिस्टिबूटर आपको हर बड़े सहरी में मिल देंगे दोस्तों पेपर कप के बिजनिश ने पैपर के लिए दो तरगा पेपर लगता है, पहला जिससरे कप दयार होती है और दूसरा जो कप के बॉटप में लगता है और आपको ये दूनों तरगे पेपर एक ही सप्लाइयर के पास मेंऄ चाहिए ब्लाइंक के लिए जो पेपर लगता है उसका प्राइस 52 से 90 रूपीज पर गेजी तक उतार और वही बोटम का प्राइस पहों जाकता है उसकी 20 से 80 रूपीज पर केजी के हिसाब से मैंने बताया कि पेपर कप की मैनिफाक्चरिंग शुरू थी पेपर कप के डिजाइन से पहले हम कस्टमर का डिजाइन त्यार करते हैं और डिजाइन बनाने के बाद प्रिंटिंग प्लेट त्यार की जाती है जिसे मसीन रूमर में चिपका के डिजाइन की पेपर कप जाए और उन्हीं इस काम की अच्छी नौलेज होती है इसलिए कपी प्रिंटिंग क्वालिटी यह ची रही और इस काम के लिए उपड़ सीप चार्ज करते हैं दोस्तों प्रिंटिंग के बाद प्रिंटिंग सीट को डाइक कटिंग मसीन के जरी एक काट लिया जाता है और 26 इंच, 22 इंच, 32 इंच, 25 इंच, 37 इंच, 35 इंच, 42 इंच, या 42 इंच, 62 इंच और मार्केट में जो मसीन है वो एक घंटा में 800 बार पंच करने से लिए कि 3000 तक पंच कर सकती है मसीन का प्राइस भी उसके साईज और प्रोडक्शन केटसिटी के इंसाथ से कम और ज향डा होता है इसलिए आप अपने बजट के इंसाथ से ये मसीन खरीज सकते हैं और मसीन में एलेक्ट्रोडिक पैनल लगा होता है, जिसके ज़री आप पंच करने की टाइमिंग भी सेफ कर सकते हैं, कि कितने सेकेंड के बाद ये मसीन पंच करें, दोस्तों, पंची मसीन से निकले ब्लैंक के ज़रीए, लगं पैपर कुप मसीन दोरा पैपर कल की मनिफेक्चिरिंग की जाती है, दोस्तों, जबद बात करें, प exclusion capacity की, तो नर्मत ये एक पैपर कट की मसीन, एक घंटे में 2000 से 4000 की प olenda करती है, जो मसीन की production capacity पेडिपेंट करता है, आप सबीखरात में एक मसीन से सुर्थू़ कर, आड ये और परड़क्शन को बढ़ाते गु को और फी मसीन खरीज सकते हैं. दूस्तों, पेपर कफ मसीन से निकली त्यार पेपर पको. आप टाइकर मर्केट में सेल करने के लिए भिए बहा है सकते हैं. 37 cup में leakage और दूसरी problem भी नहीं है इसलिए आपके पास एक skill operator हमल जोड़ी है और वही technician यह insure करे रहे हैं किसी वज़र से आपकी machine बनना हो और आपका production रुके ना यदि आपके पास skill technician है तो जल्दी आपका problem solve कर देगा और आपका production smoothly run करेगा और आपका production और profit margin maintain रहेगा दोस्तों production के बाद packaging के लिए plastic पानी या crowded box का यूज़ कर सकते हैं कब के packaging के लिए और उसस करेंगी plastic पनी की thickness काम ताकि आप plastic पनी खरीते हैं वक्त अगर आप पर के जी जारा पनी पासके और पनी में पैक करने के बाद आप box के लिए low thickness box single ply के यूज़ कर सकते हैं और इसका फाइदा यह होगा कि box आपको सस्ता भी है और आपकी packaging cost कम आईगा और यह एक important factor क्योंकि आपकी cost इतनी कम आईगी आपका profit margin उतना बड़ेगा दोस्तों paper cup business में आप इसने भी छोटे-छोटे खर्चों में पैसा बचाएंगे और आपका business grow होता जाए चली दूस्तों बात कर लिता है profit margin की अगर आप 75 ml के cup त्यार करते हैं तो 1 kg material में आप 660 cup त्यार कर सकते हैं और जिसकी cost लगवा 97 रूपीज के आसपास आती है पेपर और बोटम को मिला जिसमें पेपर 70% और बोटम 30% होता है और इस हिसाब से आपके एक cup के production cost 14 पैसे के आसपास आती है जो थोड़ा कम और जड़ा भी हो सकता है रोमेट्री के price के हिसाब से या दूसरे factor से और other expense जोड़ने के बाद जैसे electricity, labor charge, transportation, per cup की cost 21-22 पैसे per cup हो जाती है और जिसे आप 5-10 पैसे per cup के profit margin के साथ आगे बेश सकते हैं market competition के हिसाब से और अगर आप एक paper cup machine के जड़िए per घंटे 15 अप भी त्यार करते हैं 75 ml के तो आप 24 घंटे में 36 जर cup त्यार कर सकते हैं और महिने में 26 दिन काम करके 9.36 जर cup त्यार कर सकते हैं और उसी हिसाब से आप अपने profit margin में को पहनी बड़ देख रहे हैं तो हमारे चानल को subscribe कर लीजिए और bell icon को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी video upload किये जाएंगे उसकी सूचना आपको कर दो दो इस वीडियो में इस नहीं नहीं करता हूं कि अपनी वीडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना आप गुलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहीं बिजनेस आडियेस पूंचे सबसे पहले आपके